हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके घर में छोटी बच्ची है और आपको ये टेंशन सता रही है कि उसको पीरियड्स कब आएंगे, कब पीरियड आना नॉर्मल होता है और कब तक वेट कर सकते हैं, मैं drsushilasaini आज आपको इसी टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ कि Girls के पीरियड अर्लीएस्ट कब आ सकते हैं, कब तक अपन वेट कर सकते हैं, क्या सही उम्र है और उसको कैसे डील किया जाए। जैसे ही आपके बच्चे को 8-9 साल कंप्लीट होते हैं तो 10वें साल से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि पीरियड कभी भी आ सकते हैं। जो एक एवरेज उम्र है वो 12 से 13 साल होती है, बट किसी किसी बच्चे को पीरियड्स जल्दी भी आ जाते हैं, जैसे कि 9 साल पे भी आ जाते हैं। और यदि 9 साल से पहले पीरियड आते हैं तो उसे प्रिकॉशियस प्यूबर्टी का नाम दिया जाता है, यानी कि बहुत जल्दी उसके मेंसेस चालू हो गए हैं। लेकिन यदि 10 साल के आसपास आते हैं तो दैट इज़ एब्सोल्युटली नॉर्मल। तो 10 साल से लेकर 16 साल तक जब भी पीरियड आते हैं वो नॉर्मल में ही काउंट होते हैं। एवरेज एज 12 से 13 उम्र है, वेट हम 16 साल तक कर सकते हैं। यदि 16 साल तक भी पीरियड नहीं आते हैं तो उसकी फिर हार्मोन इन्वेस्टिगेशन और उसकी सोनोग्राफी होना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे कि ये पता लगाया जा सके कि आखिर उसके पीरियड्स क्यों नहीं आ रहे। क्योंकि पीरियड नहीं आने का जो मोस्ट कॉमन कारण होता है बच्चों के अंदर कि वो कई बार, अ, बच्चेदानी बनी ही नहीं होती, यानी कि यूट्रस एब्सेंट होता है या यूट्रस नीचे की तरफ कनेक्टेड नहीं होता है। तो जब यूट्रस नीचे कनेक्टेड नहीं होता तो ऐसी स्थिति में जैसे ही पीरियड शुरू होते हैं तो बच्चे को पेन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि ब्लड अंदर की तरफ कलेक्ट होना शुरू हो जाता है। इसकी वजह से बच्ची आपको रिपोर्ट करती है, कहती है कि मुझे पेड़ों में दर्द हो रहा है। तब हम डॉक्टर के पास जब पहुंचते हैं तो डॉक्टर सोनोग्राफी करके आपको ये बता पाते हैं कि बच्चे को क्या प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन यदि उसको यूट्रस है ही नहीं, बच्चेदानी है ही नहीं, तो डेफिनेटली उसको पीरियड नहीं आएंगे। और ये जो बीमारी होती है ये जन्मजात होती है और इसको एम आर के एस सिंड्रोम यानी मुलेरियन रॉकिटेंस्की कस्टर हॉसर सिंड्रोम बोला जाता है। तो ये एक तरीके का सिंड्रोम है। इसके साथ साथ ही किसी किसी बच्चे में किडनी भी एब्सेंट हो सकती है, किडनी का प्लेसमेंट ऊपर नीचे हो सकता है, तो उसके लिए आप चिंता ज़्यादा ना कीजिए। लेकिन अगर इसमें वजाइना भी ना बनी हो तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सारा इवैल्यूएशन डॉक्टर ही कर पाती हैं। तो एवरेज उम्र के आसपास यदि पीरियड नहीं आता तो मैं समझती हूँ कि आपको डॉक्टर से कंसल्ट पहले ही कर लेना चाहिए। 16 साल तक वेट ना करें ताकि हमें डायग्नोसिस पहले क्लियर हो जाए कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है, कोई हार्मोनल प्रॉब्लम है या कोई बनावटी प्रॉब्लम है, यूट्रस का प्रॉब्लम है या वेजाइना का प्रॉब्लम है या कनेक्शन प्रॉब्लम है। तो ऐसे कई सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जिसकी वजह से पीरियड्स नहीं आ रहे हों। और यदि हमने समय रहते डायग्नोसिस बना लिया है, समय रहते बीमारी को पकड़ लिया है, तो उसका इलाज भी जल्दी शुरू किया जा सकता है। किसी किसी की बच्चेदानी बहुत छोटी होती है, इस कारण भी पीरियड नहीं आते, तो ऐसी स्थिति में वेट किया जा सकता है। यदि किसी को हार्मोनल प्रॉब्लम है, किसी को थायराइड प्रॉब्लम हो सकता है, या कई बार टीबी के इन्फेक्शन की वजह से भी पीरियड नहीं आ रहा होता है, तो वो भी शुरुआती अवस्था में अगर पता चल जाता है तो उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करने के बाद में इसको नॉर्मलाइज किया जा सकता है। शुरुआत में जब भी पीरियड शुरू होते हैं तो थोड़े इरेगुलर होते हैं, 2 से 3 महीने के गैप पे आते हैं, दर्द भी काफ़ी होता है, हो सकता है कि 6 महीने तक दोबारा पीरियड नहीं आए, तो ऐसी स्थिति में भी एक बार डॉक्टर से संपर्क करना ज़रूरी हो जाता है कि एक बार सोनोग्राफी हो जाती है तो ये क्लियर हो जाता है कि अंदर से बनावटी तौर पर सब कुछ सही है, यानी कि बच्चेदानी, अंडेदानी, ट्यूब्स सब कुछ नॉर्मल है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि कहीं कोई फाइब्रोसिस्ट हो या और कोई प्रॉब्लम हो, कोई कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो, तो भी बच्चे को दर्द हो सकता है, तकलीफ़ हो सकती है, पीरियड्स इरेगुलर हो सकते हैं या पीरियड्स एक बार आने के बाद दोबारा नहीं आए। कई बार दो बच्चेदानी होती है, एक बच्चेदानी कनेक्टेड होती है, दूसरी वाली बच्चेदानी ब्लॉक्ड होती है, तो एक से तो आपका पीरियड नॉर्मल आ रहा है, लेकिन दूसरी जो नॉन कनेक्टेड है, जो ब्लॉक्ड है, वहाँ अंदर ही अंदर ब्लड इकट्ठा हो रहा होता है, उसमें पेन होने लग जाता है और वो लेट पता चलता है। तो ऐसी स्थिति में भी कई बार अंदर एंडोमेट्रियोसिस की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, तो इसको भी आप अवॉइड ना कीजिए। तो मेरी एक जनरल ओपिनियन रहेगी कि जैसे ही आपके बच्चे दस साल के आसपास हो जाती है, ग्यारह बारह साल के तक आप वेट कर लीजिए पीरियड्स का, और अगर बारह तेरह साल पर भी पीरियड नहीं आता है तो आप एक गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाकर चेकअप करवा लीजिए, जिससे कि आप ये इंश्योर कर सकें कि बच्चे के अंदरूनी तौर पर जो ऑर्गन फॉर्मेशन है वो सही हुआ है, यानी कि जो भी बच्चेदानी है या ओवरीज हैं वो सही तौर पे बनी हुई हैं, किडनीज का प्लेसमेंट भी सही है। क्योंकि जनरली हम लोग पहले कभी सोनोग्राफी करवाते नहीं हैं तो हमें पता नहीं चलता कि एक्चुअली में बच्चे के अंदर कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। और जब सोनोग्राफी होती है या एमआरआई होता है तभी हमें पता चल पाता है एग्जैक्टली कि क्या प्रॉब्लम है। क्योंकि कई बार थायराइड हार्मोन का प्रॉब्लम हो सकता है, कोई इन्फेक्शन का प्रॉब्लम हो सकता है, कोई बनावटी खराबी हो सकती है। इन सभी के चलते पीरियड्स इरेगुलर हो सकते हैं, लेट आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं या बहुत ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें सोनोग्राफी या जांच के द्वारा ही पता चल पाती है। इसलिए जांच और डॉक्टर से मीटिंग को पोस्टपोन ना करें, जब भी प्रॉब्लम लगे तभी जल्दी से संपर्क कर लीजिए। और एक बात और बताना चाहूँगी साथ ही साथ कि यदि आपके बच्चे नौ से तेरह साल के बीच में है तो उसे सर्वाइकल कैंसर का वैक्सीन लगता है, जिसे कि H P V vaccine, human papilloma virus का वैक्सीन बोला जाता है, वो ज़रूर लगवा लीजिए। उसकी दो डोज लगती हैं और वो ये सही उम्र है। यदि इस उम्र में अगर आप वैक्सीन लगवा देती हैं तो उसका कैंसर से बचाव संभव है और 85 टू 95 परसेंट तक उसका प्रोटेक्शन होता है। तो इसको ज़रूर लगवा लीजिए, अवॉइड ना कीजिए। और कोई भी प्रॉब्लम लगती है तो डॉक्टर से मीटिंग करने में हिचकिचाइए नहीं, अपना और अपने बच्चियों के स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, क्योंकि आप ही के ऊपर आपके परिवार की जिम्मेदारी है। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।